हाय फ्रेंड्स, आप सब जानते हैं कि इस साल नीट का एग्ज़ाम भी थोड़ा सा डिले हुआ और अभी तक काउंसलिंग की डेट्स फाइनल नहीं हुई है। और जब काउंसलिंग डिले हो रही है तो पेरेंट्स के दिमाग में एक सवाल ज़रूर आ रहा है कि अगर स्टूडेंट का काउंसलिंग में नहीं हो पाता है तो फिर उनके पास क्या ऑप्शंस बचते हैं। नेचुरल है कि बहुत सारे students private medical colleges India में सर्च कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनका बजट उतना ज़्यादा नहीं होता है और वहाँ पर फिर हमारे पास क्या ऑप्शंस बचते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ऑप्शंस जो अब्रॉड के हैं वो अब क्लोज़ होने वाले हैं। तो आप सभी के लिए एक अच्छी न्यूज़ है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ नेपाल यानी MBBS in Nepal की। वहाँ पर रजिस्ट्रेशंस खुल चुके हैं और मेडिकल एजुकेशन कमीशन ने फॉर्म्स जारी कर दिए हैं जो कि स्टार्ट हो रहे हैं 29 दिसंबर 2021 से 3 फरवरी 2022 तक। इस बीच में आप अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि हर बच्चे को ये दिक्कत होती है कि वो कॉलेज का सिलेक्शन कैसे करे, क्या उसको इंडिया में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज लेना चाहिए या फिर उससे थोड़े और कम या उसके बराबर के बजट में उसको नेपाल जाना चाहिए। इन इश्यूज़ पे हम आज डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ five top government medical colleges of Nepal. ये वो कॉलेजेस हैं जिसमें हर स्टूडेंट जाना चाहता है और आपको ये जानना चाहिए कि वहाँ पर अगर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो मैंडेटरीली आपको एमईसी का एग्ज़ाम देना होगा। जैसे अपने यहाँ पे नीट का एग्ज़ाम होता है, वहाँ पे भी जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है वो आपको पास करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में आपका इस एग्ज़ाम का क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है और उसके बेसिस पे ही आपका वहाँ पर मैचिंग होगा। तो चलिए बात करते हैं कौन से वो पांच टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं, कितनी उनमें सीट्स हैं और कितनी फीस है। अभी गवर्नमेंट ने और medical education commission of Nepal ने फाइनल कर रखा है कि सभी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस, बल्कि नेपाल के सभी मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस उन्होंने स्टैंडर्ड कर दी है सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स, जो कि इंडियन रुपीज़ में फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन लाख रुपीज़ के आसपास होती है। तो आप किसी भी कॉलेज में जाएं आपको यही फ़ीस जमा करानी होगी और ये फ़ीस आपके यूनिवर्सिटी में डिपॉजिट होगी, ना कि आपके कॉलेज के अंदर। अगर आपको ये डिसाइड करने में दिक्कत हो रही है कि इनमें से कौन से मेडिकल कॉलेज में जाना है तो मेरे इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। हाय, मेरा नाम है विनय शर्मा, मैं करियर कोच हूँ और इस वीडियो से आप बहुत क्लियर निष्कर्ष निकाल पाएंगे कि क्या आपको इंडियन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में जाना चाहिए या फिर आपको सेलेक्ट करना चाहिए नेपाल का गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। तो चलिए शुरू करते हैं वो top five government medical colleges की डिस्कशन।
आपको मालूम है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में वहाँ पर ऑन एन एवरेज 100 सीट्स होती हैं। 100 किसी कॉलेज में 100 सीट्स हैं, किसी कॉलेज में 65 है, लेकिन जितनी भी वहाँ पे कॉलेज की सीट्स हैं उसमें से 8.25% सीट्स रिजर्व्ड हैं फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए। तो उसी हिसाब से वहाँ पर आपको सीट्स देखनी होगी, जैसे कि बीपी कोइराला या पाटन या इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन, ये सभी मेडिकल कॉलेजेस के अंदर बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं। तो आपको फॉर्म भरने के समय पर भी बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। कोई भी गलती होगी वहाँ पर किसी भी तरह का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा कि आप वापस से उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकें। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कॉलेज नंबर 5 और इस नंबर पे आता है Karnali academy of health sciences, जो कि करनाली में लोकेटेड है। इस कॉलेज के अंदर टोटल 20 सीट्स हैं, जिसमें से सिर्फ 2 सीट्स फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व्ड है। तो इन 2 सीट्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था कि सभी कॉलेजेस की फ़ीस यहाँ पर 75,000 यूएस डॉलर्स है और आपको इनिशियल डिपॉजिट 25,000 डॉलर्स के आसपास करना होगा। इसके अलावा हॉस्टल और फूड की कॉस्ट आपको एडिशनल देनी होगी। इसके लिए मैंडेटरीली आपको एमईसी का एग्ज़ाम पास करना होगा। फोर्थ नंबर पे आता है Patan academy of health sciences. ये कॉलेज 2008 में एस्टैब्लिश हुआ था as a non profit public institution of higher education और ये पार्लियामेंट ऑफ नेपाल के चार्टर के बाद एस्टैब्लिश किया गया था। पर्पस था रूरल एरियाज़ में अच्छी हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड कराना और इसी वजह से इसके साथ जितने भी एफिलिएटेड हॉस्पिटल्स हैं उनके द्वारा रूरल एरियाज़ में हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाती हैं। Patan academy of health sciences established है ललितपुर नेपाल में और इसके जो वाइस चांसलर हैं वो हैं प्रोफेसर डॉक्टर भरत कुमार यादव। और इस कॉलेज के साथ बहुत सारे रूरल हॉस्पिटल्स अफिलिएटेड हैं जहां पर स्टूडेंट्स को क्लिनिकल एक्सपोजर मिलता है। एक खास बात यह है कि इस कॉलेज का इंटरनेशनल टाई अप है द यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी के साथ, जो देता है इसको एक एज और क्वालिटी एजुकेशन का guarantee. Patan academy of health sciences में टोटल सीट्स हैं 65, जिसमें से सिर्फ 5 सीट्स रिजर्व्ड हैं फॉरेन नेशनल्स के लिए। तीसरे नंबर पे आता है Nepalese army institute of health sciences. इसमें टोटल 100 सीट्स हैं, लेकिन फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए सिर्फ 4 सीट्स अवेलेबल हैं। ये कॉलेज एस्टेब्लिश हुआ था 2012 में as a non profit medical education with the welfare fund of Nepali army और इसका मेन मकसद है नेपाली आर्मी के प्रोफेशनल्स को हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड कराना।
इस कॉलेज का टीचिंग हॉस्पिटल है श्री वीरेंद्र हॉस्पिटल, जो कि 635 बेड्स है और काठमांडू में ही लोकेटेड है। इस कॉलेज में मेडिकल कॉलेज, नर्सिंग कॉलेज और साथ में ही मेडिकल पॉलिटेक्निक कॉलेज भी है। कॉलेज की एडवाइजरी कमेटी में नेपाली आर्मी के ऑफिसर्स और यहाँ तक कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी इंक्लूडेड होते हैं। इसीलिए इस कॉलेज में आपको एक नेक्स्ट लेवल का डिसिप्लिन मिलता है। अब आप ज़रूर उत्सुक होंगे कि कौन से वो टॉप टू कॉलेजेस हैं। तो सेकंड नंबर पे आता है BP Koirala institute of health sciences. ये कॉलेज 1993 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था और 1998 में इसको ऑटोनॉमस हेल्थ साइंस यूनिवर्सिटी के रूप में एस्टेब्लिश कर दिया गया था। और इस यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश करने का मकसद था सोशली रिस्पॉन्सिबल और कॉम्पिटेंट हेल्थ केयर सर्विसेज और मैन पावर तैयार करने का। As teaching hospitals and clinical experience, यहाँ के primary health care centres, district hospitals और जोनल हॉस्पिटल्स यहाँ के डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स और रीजन्स के इस कॉलेज के साथ अटैच्ड हैं। बीपी कोइराला कॉलेज के अंदर टोटल 100 सीट्स हैं, जिसमें से सिर्फ 8 सीट्स फॉरेन नेशनल्स के लिए रिजर्व्ड हैं। इस कॉलेज का नाम विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला के नाम पे, जो कि एक विजनरी प्राइम मिनिस्टर थे नेपाल के, उनके नाम पे ही रखा गया है। और ये एक अद्भुत एग्जाम्पल है इंडो नेपालीज रिलेशनशिप, क्योंकि जब इस कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था तो इंडिया और नेपाल दोनों के हेल्थ मिनिस्टर्स ने मिलकर एक एमओयू साइन किया था और इसे महाशिवरात्रि के दिन ही शुरुआत की गई थी। बीपी कोइराला कॉलेज के अंदर under graduate course, post graduate course, कई तरह के सर्टिफिकेट कोर्स और यहाँ तक कि पीएचडी कोर्सेज भी रन किए जाते हैं। इस कॉलेज कैंपस के अंदर मेडिकल, डेंटल, नर्सिंग और पब्लिक हेल्थ सर्विसेज के कोर्सेज रन किए जाते हैं और साथ में अटैच्ड है 700 बेडेड हॉस्पिटल। और इसके अंदर है सभी एडवांस फैसिलिटीज़ के साथ all the major clinical and basic sciences departments. और नंबर वन पोजीशन पे आता है आईओएम यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन। जिस तरह से भारत में all India institute of medical science या मौलाना आज़ाद में बच्चे एडमिशन लेने के लिए आतुर रहते हैं, ठीक इसी प्रकार से वही क्रेज़ नेपाल में आईओएम का है, क्योंकि आईओएम के टोटल 12 कैंपसेस हैं जो कि स्कैटर्ड हैं, जिसमें से तीन कैंपस विद इन काठमांडू वैली हैं और बाकी नौ campus outside the Kathmandu valley हैं। आईओएम में टोटल 100 सीट्स हैं, जिसमें से सिर्फ 8 सीट्स फॉरेन नेशनल के लिए रिजर्व्ड है। इस कॉलेज के साथ टीचिंग हॉस्पिटल के रूप में अटैच्ड है 663 बेड का हॉस्पिटल, जो कि त्रिभुवन यूनिवर्सिटी और नेपाल का one of the largest hospital infrastructure है।
लॉयंस क्लब के साथ एस्टैब्लिश किया गया यहाँ का ऑप्थेल्मोलॉजी सेंटर को पूरी दुनिया में एक विशेष दर्जा दिया गया है और यहाँ पर ऑप्थेल्मोलॉजी के लिए एक next level training and research facilities available हैं। इस कॉलेज के अंतर्गत कुल 29 प्रोग्राम यानी 29 प्रोग्राम्स रन किए जाते हैं और इसके साथ साथ बहुत सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस और हॉस्पिटल्स भी हैं, जिसमें कि Chitwan, Gandaki, Janaki, KIST, national medical college, Nepalese army institute, Nepal Ayurveda medical college और इसके अलावा पीपल्स डेंटल कॉलेज ललितपुर और यूनिवर्सल कॉलेज भी आते हैं। अब आप सबके दिमाग में एक सवाल ज़रूर आ रहा होगा क्योंकि $75,000 यानी 56 लाख रुपीस खर्च करके इन कॉलेजेस में पढ़ने जाने का क्या फ़ायदा, क्योंकि करीब करीब 10-15 लाख रुपए एक्स्ट्रा खर्च करके तो हम इंडिया के किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। ऐसा कई लोगों के दिमाग में ख्याल आता है। बहुत सारे पेरेंट्स ये सवाल करते हैं कि क्यों ना हम इंडिया के किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो कि 65-70 लाख रुपीस के बजट में हमें मिलता है उसमें चले जाएं, नेपाल में जाने का क्या फ़ायदा, ये तो कॉलेज बहुत महंगा है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो कॉलेज में आप इंडिया में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में इस बजट में पढ़ने जाते हैं वो इंडिया के सबसे इंफीरियर कॉलेजेस में से एक होता है, जिसमें ना तो बहुत एक्स्ट्रॉर्डनरी इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ना बहुत अच्छे टीचिंग हॉस्पिटल्स और ना ही कोई बहुत अच्छे प्रोफेसर्स। जबकि जिन कॉलेजेस की बात मैं यहाँ कर रहा हूँ वो सभी कॉलेजेस नेपाल के बेस्ट मेडिकल कॉलेजेस हैं, जिनका कोई कंपैरिजन आप इंडिया के इन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से नहीं कर सकते हैं। वहाँ जो आपको एक्सपोजर मिलेगा, जो आपको पेशेंट फ्लो मिलेगा, जिस तरीके के क्लिनिकल फैसिलिटीज़ आपको मिल पाएंगी, वो आपको एक नेक्स्ट लेवल का डॉक्टर बनाएगी। तो ये था हमारा update top 5 government medical colleges of Nepal के बारे में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप नेपाल में MBBS में एडमिशन लेना चाहते हैं तो अभी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट ये है कि काउंसलिंग ख़त्म होने के तुरंत बाद आप इन कॉलेजेस को ज्वाइन कर सकते हैं। Government Medical Colleges के लिए आपको एंट्रेंस देना होगा। एंट्रेंस की डेट्स अभी डिसाइडेड नहीं है, लेकिन मैं आपको आने वाले वीडियोस में अपडेट कर दूंगा। और अगर आप एंट्रेंस नहीं देना चाहते हैं और आप डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं तो नेपाल के सभी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम बताने जा रहे हैं top private medical colleges of Nepal. उस वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। इस चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आपको मिल सकें। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, एंजॉय कीजिए। Good bye and thank you.